हे हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो इस वीडियो का टॉपिक है VPN, virtual private network। अगर आप इंटरनेट कनेक्शन का यूज करते हो एंड चाहते हो ब्लॉक वेबसाइट को एक्सेस करना, या फिर कोई हैकर vpn का यूज करके किसी भी डेटा सेंटर को हैक करता है, तो क्या उसको बैक ट्रैक किया जा सकता है, यानी कि गवर्नमेंट क्या उस हैकर का रियल आइडेंटिटी का पता लगा सकता है या नहीं? तो इस वीडियो में सिंपल लैंग्वेज में हम लोग vpn को समझेंगे। So hi guys, my name is Dilip and you watching codeproXB। तो दोस्तों सबसे पहले सिंपल लैंग्वेज में vpn को समझते हैं कि vpn हमारी प्राइवेसी को किस हद तक सिक्योर रखती है। तो दोस्तों नॉर्मली हम लोग इंटरनेट को एक्सेस कर रहे होते हैं कंप्यूटर, मोबाइल या फिर लैपटॉप से, बट इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए हम लोगों को इंटरनेट से कनेक्शन बनानी होती है। वो प्रोवाइड करता है हमारा लोकल isp, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जैसे जियो, बीएसएनएल, आइडिया, एयरटेल, ये सब। तो ये सब लोकल isp होता है जो कि हमें आईपी एड्रेस प्रोवाइड करता है इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए, एंड हम उस आईपी एड्रेस का यूज करके इंटरनेट को एक्सेस कर रहे होते हैं। बट क्या आपको पता है आप जब रियल आईपी एड्रेस से इंटरनेट को एक्सेस कर रहे होते हैं तो आप कौन कौन से डेटा को लूज कर सकते हो, या फिर हैकर किस तरीके से आपके कंप्यूटर या फिर फोन के अंदर से डेटा को चुरा सकते हैं। जैसे नॉर्मली आप गूगल में कुछ भी सर्च करते हो, फॉर एग्जाम्पल मैं Instagram डॉट कॉम को सर्च करता हूँ, तो ये रिक्वेस्ट Instagram डॉट कॉम सबसे पहले isp के पास जाएगा। isp वही जिसने हमें इंटरनेट कनेक्शन प्रोवाइड करा है, जियो, एयरटेल, बीएसएनएल कोई सा भी हो सकता है। अगर गवर्नमेंट ने Instagram डॉट कॉम को आपके लोकेशन पे ब्लॉक करके रखा होगा तो वो isp वहां पे आपका रिक्वेस्ट को डिक्लाइन कर देगा एंड आपको वो Instagram के सर्वर से कनेक्ट नहीं करेगा। अगर ब्लॉक नहीं है आपके लोकेशन पे तो वो isp Instagram dot com domain name को उसके आईपी एड्रेस के साथ कनेक्ट करेगा एंड वो आपको Instagram के सर्वर से कनेक्ट कर देगा। उसके बाद आप Instagram को एक्सेस कर सकते हो, यानी कि आप क्या सर्च कर रहे हो वो लोकल isp देख सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप ये ग्राफ में देख सकते हो, ये आपका लोकल कंप्यूटर है जो कि इंटरनेट से कनेक्टेड है। आप कुछ भी यहाँ पे गूगल में सर्च करते हो, ये डेटा इससे होकर सबसे पहले राउटर में जाता है एंड राउटर से होने के बाद सबसे पहले ये लोकल isp के पास जाता है, जिस भी कंपनी का आप कनेक्शन लिए हो उसके पास जाएगा और ये डिसाइड करेगा कि आप उस वेबसाइट पे जा सकते हो कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल ये Instagram का सर्वर है एंड जिस लोकेशन पे आप रहते हो यहाँ पे Instagram डॉट कॉम बैन किया गया होगा या फिर ब्लॉक किया गया होगा, तो ये isp आपको यहाँ से आगे जाने ही नहीं देगा, यहीं पे आपका रिक्वेस्ट कैंसिल कर देगा। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो आपने Instagram डॉट कॉम को सर्च करा है तो आपका यहाँ पे रियल आईपी एड्रेस सबको दिख रहा है एंड आपने क्या सर्च किया वो सबको दिख रहा है। बीच में जो नोट्स होते हैं, छोटे छोटे सर्वर्स होते हैं जिससे होकर आपका रिक्वेस्ट जाता है, वो, वो सभी सर्वर्स भी आपका रियल आईपी एड्रेस को देख सकता है, आपने क्या सर्च किया वो सब देख सकता है। अगर आपके लोकेशन पे Instagram डॉट कॉम ब्लॉक नहीं है तो आप यहाँ पे जैसे ही सर्च करोगे आपका रियल आईपी एड्रेस के साथ जो भी आपने रिक्वेस्ट करा है वो isp के पास जाएगा और ये यहाँ से आपको कनेक्ट कर देगा Instagram के सर्वर से एंड then आप वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हो। उसके बाद आप Instagram यूज कर सकते हो। बट जब आप vpn यूज नहीं करते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो बीच में बहुत सारे छोटे छोटे सर्वर्स होते हैं जिससे होकर आपका रिक्वेस्ट जा रहा होता है एंड ये सर्वर्स देख सकते हैं आपके रिक्वेस्ट को, आपके आईपी एड्रेस को। एंड अगर आप Instagram पेज को लॉग इन करते हो यहाँ पे ऑब्वियस है कि यूजर नेम एंड पासवर्ड डालोगे जो कि इसी वायर से फिर जाने वाला है, तो ये server user ID and password ये सारा कुछ को देख सकता है। अगर कोई हैकर आता है ये सर्वर को वो हैक कर लेता है, फिर वो आपका रियल आईपी एड्रेस को देख सकता है, आपका पासवर्ड, यूजर नेम, पासवर्ड ये सब कुछ को देख सकता है। एंड गाइस ये आपका रियल आईपी एड्रेस है अगर ये हैकर को लग जाता है हाथ में तो आपको पता है कि आईपी एड्रेस आपके कंप्यूटर का एड्रेस होता है। उस आईपी एड्रेस अगर किसी को पता चल जाता है तो उस एड्रेस पे वो कोई सा भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकता है या फिर वहाँ पे कोई सा भी वो रिक्वेस्ट सेंड कर सकता है। जैसे ही आप अलाउ करोगे वो आपका रियल लोकेशन को एक्सेस कर सकता है, आपके मीडिया फाइल को एक्सेस कर सकता है एंड आपके कंप्यूटर के सारे इन्फॉर्मेशन को एक्सेस कर सकता है इजीली। एंड then hacker को बस यही चाहिए आपके कंप्यूटर का एक्सेस। तो जब आप विदाउट vpn इंटरनेट को यूज कर रहे होते हो तो आपका जो भी रिक्वेस्ट है, जो कुछ भी आप सर्च कर रहे हो, वो सब ओपन वायर के थ्रू सर्वर तक जाता है। बट जब आप vpn को कंप्यूटर, लैपटॉप या फिर मोबाइल में इंस्टॉल करते हो, उसके बाद इंटरनेट को एक्सेस करते हो, तो वो रिक्वेस्ट कुछ इस तरीके से जाता है। जैसा कि आपने अपने कंप्यूटर पे vpn को इंस्टॉल कर लिया, उसके बाद जो भी आप गूगल में सर्च करते हो, vpn उसको एक इनक्रिप्टेड फाइल बनाता है और वो इनक्रिप्टेड फाइल इस वायर से होकर isp के पास जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो डेटा है आपका इनक्रिप्टेड है, जो भी आपका आईपी एड्रेस है, जो भी जो भी आपने इसमें सर्च करा है वो सभी इनक्रिप्टेड है एंड वो कोई भी सर्वर नहीं पढ़ सकता है। एंड जब आप vpn को यूज करते हो तो सबसे पहले आप कनेक्शन बनाते हो वीपीएस सर्वर से, उसके बाद आप कोई सा भी वेबसाइट से कनेक्शन बनाते हो। तो जब आपका रिक्वेस्ट isp के पास जाता है तो यहाँ पे आपने जो भी रिक्वेस्ट करा है वो एक इनक्रिप्टेड फाइल है। isp भी नहीं पढ़ सकता कि आप कौन से वेबसाइट पे जाना चाहते हो, बस इसको ये पता है कि आप वीपीएस सर्वर से कनेक्शन बना रहे हो एंड ये जाने देगा। जब आप vpn का यूज करते हो उसके बाद जो भी कुछ सर्च करते हो, अगर आपके लोकेशन पे वो ब्लॉक भी होगा तो भी isp को पता नहीं चल पाएगा कि आप कौन से सर्वर से कनेक्शन बनाना चाहते हो, क्योंकि जो भी आपने सर्च करा है वो एक इनक्रिप्टेड फाइल है एंड सबसे पहले आप वीपीएस सर्वर से कनेक्शन बना रहे हो तो वो आपको विदाउट चेक करे हुए आपको जाने देगा। सिर्फ isp को पता है कि आप वीपीएस सर्वर से कनेक्शन बना के रखे हो। एंड जब आपने जो भी रिक्वेस्ट करा है वो वायर से होते हुए सबसे पहले वीपीएस सर्वर के पास जाता है एंड यहाँ पे वो पैकेट ओपन होती है। अब पैकेट ओपन होने के बाद जो भी आपने उसमें रिक्वेस्ट करा है तो वो रिक्वेस्ट ओपन होती है, तो वो रिक्वेस्ट के अंदर आपका रियल आईपी एड्रेस होता है एंड आपने जो सर्च करा है वो होता है। तो यहाँ पे वो आपका रियल आईपी एड्रेस को हाइड कर देता है एंड इसके आगे वो अपना आईपी एड्रेस यूज करता है वीपीएस सर्वर। एंड जो भी आपका रिक्वेस्ट होता है, जैसे आपको रिक्वेस्ट था Instagram डॉट कॉम, तो Instagram के सर्वर से आपको कनेक्ट कर देता है और इस तरीके से जो भी एक्सेस करते हो आप Instagram के सर्वर से, वो फिर यहाँ पे आता है एंड फिर वो इनक्रिप्टेड डेटा होता है और फिर एंड फिर वापस से आपके कंप्यूटर में ओपन हो जाता है। तो आप देख सकते हो जो भी आप सर्च कर रहे हो या फिर जो भी सर्वर से आपको मिल रहा है वो सभी यहाँ पे इनक्रिप्टेड फॉर्म में है। अगर यहाँ पे कोई हैकर बैठा होगा तो वो आपके फाइल को नहीं पढ़ सकता, आपके रियल आईपी एड्रेस को नहीं देख सकता है, आप क्या सर्च कर रहे हो कुछ भी वो एक्सेस नहीं कर सकता है, क्योंकि आप जो भी सर्च कर रहे हो ये यहाँ पे इनक्रिप्टेड डेटा है एंड आपको पता है इनक्रिप्टेड डेटा को कोई नहीं पढ़ सकता जब तक कि उसको डिक्रिप्ट ना करा जाए। एंड इस तरीके से आप ब्लॉक वेबसाइट को भी एक्सेस कर पाते हो, क्योंकि isp को पता ही नहीं चल पाता है कि आप कौन सा वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो। isp को सिर्फ इतना पता है कि आपको वीपीएस सर्वर से कनेक्ट करना है बस। एंड जब वीपीएस सर्वर यहाँ पे है और ये जिस सर्वर से कनेक्ट कर रहा है तो ये भी कोई ना कोई तो isp का यूज कर रहा होगा। तो जैसे यहाँ पे आपका पैकेट ओपन होता है इनक्रिप्टेड डेटा, तो यहाँ पे वो ओपन हो जाता है, आपका जो भी लॉगिन आईडी है, पासवर्ड है, जो भी आपने सर्च करा है। बट ये isp को पता चलता है ये वीपीएस सर्वर ने सर्च करा है और इसको ये डेटा चाहिए, और यहाँ पे जो भी आपका रिक्वेस्ट है वो किसी और आईपी एड्रेस के साथ गया है, इसलिए यहाँ पे जो इसको डेटा मिलेगा वो डेटा यूजलेस होगा। तो दोस्तों जब आप vpn का यूज नहीं करते हो तो आपका डेटा ओपन, तो जब आप vpn का यूज़ नहीं करते हो तो आपका डेटा ओपनली सभी सर्वर से पास हो रहा होता है। एंड जब आप vpn का यूज़ करते हो तो जो भी डेटा है आपका आईपी एड्रेस या फिर जो भी आपने रिक्वेस्ट करा है वो सब इनक्रिप्टेड फाइल में ट्रांसफर हो रही होती है। तो बीच के जो भी सर्वर्स है वो आपके डेटा को पढ़ नहीं सकते हैं या फिर आपके आईपी एड्रेस को देख नहीं सकते। एंड गाइस जैसा कि आपको पता है कॉलेज, कंपनी, ऑफिसेस ये सब vpn का यूज़ करता है, vpn एंड proxy server का यूज करता है बहुत सारे वेबसाइट को ब्लॉक करने के लिए, ताकि जो भी ये रिक्वेस्ट कर रहा है इंटरनेट से तो इसके जो डेटा सेंटर का आईपी एड्रेस है वो बाहर किसी को भी पता नहीं चले। अगर हैकर को पता चल जाएगा तो हैकर्स इसके डेटा सेंटर तक पहुंच सकते हैं। इसके लिए कंपनीज vpn का यूज करती है। And even college proxy server का यूज करता है बहुत सारे वेबसाइट को ब्लॉक करने के लिए, ताकि कॉलेज का जो स्टूडेंट वो टोरेंट वेबसाइट को एक्सेस ना कर सके। तो proxy server एक दूसरा टॉपिक है, उसको हम लोग दूसरे वीडियो में समझेंगे। तो दोस्तों सिंपल लैंग्वेज में vpn एक प्राइवेट नेटवर्क होता है। तो इसको यूज करने के लिए सिंपल सा आपको एक सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ेगा मोबाइल, कंप्यूटर या लैपटॉप में, एंड उसको एनेबल करने के बाद आप इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हो। जैसा कि आप लोगों को पता है आजकल सभी लोग फोन पे, गूगल पे, इंटरनेट बैंकिंग का यूज करते हैं। अगर आप vpn का यूज नहीं करते हो और उसमें लॉगिन आईडी, पासवर्ड ये सब कुछ डालते हो तो वो डेटा ओपनली सर्वर तक ट्रांसफर कर रहा होता है। एंड उसके बीच में अगर कोई भी सर्वर को हैकर ने हैक करके रखा होगा तो आपका रियल आईपी एड्रेस के साथ साथ आपके यूजर नेम, पासवर्ड ये सब देख सकता है हैकर। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो विदाउट vpn आप कितना सिक्योर हो एंड विथ vpn आप कितना सिक्योर हो। तो दोस्तों vpn का यूज करते हैं अपने डेटा को सिक्योर करने के लिए, जो भी हमने इंटरनेट पे सर्च कर रहे हैं, ब्राउजिंग हिस्ट्री, ये सारा कुछ सिक्योर रहे, इसके लिए हम लोग vpn का यूज करते हैं। एंड जो भी डेटा हम इंटरनेट पे अपलोड कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं सर्वर से होकर गुजर के जाता है, तो इसलिए आपको vpn यूज करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे डेटा पर्सनल डेटा होता है। जब आप किसी पर्सनल डेटा को अपलोड कर रहे होते हो तो आपका डेटा सभी सर्वर से होकर गुजरता है एंड वो सर्वर आपका डेटा को देख सकता है। तो होप दोस्तों आपको vpn क्या होता है और कैसे यूज करते हैं ये आपको पता चल गया होगा। तो हैकर सिर्फ vpn का यूज नहीं करता है, वो अलग अलग VPN server का एंड बहुत सारे VPN server का यूज करता है एंड ऑनियन राउटिंग का यूज करता है, ताकि उसको बैक ट्रैक करना नियर टू इम्पॉसिबल हो जाए। जब आप vpn का यूज करके इलीगल एक्टिविटी करते हो तो वो आपको लोकल isp को तो पता नहीं चलेगा, बट जिस कंपनी का आपने vpn लिया है उसको पता है कि आप कौन कौन सी वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हो। अगर गवर्नमेंट चाहेगी तो वो गवर्नमेंट को डेटा दे सकता है आपका। तो vpn का यूज करके कभी भी इंटरनेट पे इलीगल एक्टिविटी मत करना। एंड गाइस एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप फ्री vpn का यूज करते हो, जैसे कि प्ले स्टोर पे बहुत सारे आपको फ्री सॉफ्टवेयर देखने को मिल जाएगा, उनमें से बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जो कि आपके डेटा को ही चुरा लेते हैं। तो फ्री vpn का कभी भी मत यूज करना। अगर आप vpn का यूज नहीं कर रहे हो एंड ऑनलाइन बैंकिंग का यूज कर रहे हो, किसी भी वेबसाइट पे जा रहे हो, तो उसके लिए आप वो ब्राउजर को चूज करो, वो ट्रस्टेड ब्राउजर को चूज करो जो आपको vpn प्रोवाइड करता है। तो मार्केट में कुछ ऐसे ब्राउजर्स हैं उसका आप यूज कर सकते हो। सो होप गाइज आपको vpn तो समझ में आ गया होगा एंड आप इंटरनेट पे विदाउट vpn अगर कुछ भी सफरिंग कर रहे हो तो आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से आपके डेटा को चोरी करा जा सकता है या कोई हैकर्स आपकी डेटा को इजीली चुरा सकता है। तो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक करना and don't forget to subscribe and thank you so much for 200 subscriber guys. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.